श्रोताओं नमस्कार। यातायात हमारे सामान्य जीवन से जुड़ी हुई एक ऐसी गतिविधि है जिससे डेली हम लोगों का पाला पड़ता है। जब भी हम घर से निकलते हैं तो यातायात व्यवस्था से ज़रूर हम, हमारा वास्ता पड़ता है। और हम लोगों ने देखा है पिछले कुछ दिनों में खास करके कि गोरखपुर में यातायात व्यवस्था में बहुत कुछ परिवर्तन किए गए हैं, बहुत कुछ सुधर गई है व्यवस्था। कई बार होता था कि पहले लंबे लंबे जाम लगे हुए हैं, घंटे घंटे भर लोग रास्ते में फंसे रहते थे। और ज़ाहिर सी बात है कि जब व्यवस्थाएँ सुधरती हैं तो उसके पीछे कोई व्यक्ति होता है। और आज हम उन्हीं से आपको रूबरू करा रहे हैं, श्री एम पी सिंह जी, हमारे एसपी ट्रैफिक गोरखपुर। सर, आपका स्वागत है स्टूडियो में। और सबसे पहले मैं ये श्रोताओं की तरफ से आपसे पूछना चाहूँगा कि गोरखपुर में जो ट्रैफिक व्यवस्था में सुधार हुआ, इसकी प्रेरणा आपने कहाँ से ली? क्योंकि बहुत कुछ बदल गया, खास करके पिछले दो तीन महीनों में बहुत कुछ बदला है।
सभी श्रोताओं के लिए मैं डॉक्टर एम पी सिंह, सभी के लिए नमस्कार। जहाँ तक आपने कहा कि व्यवस्थाओं को सुधारने में किसी व्यक्ति विशेष का हाथ होता है, मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ। मैं समझता हूँ कि व्यवस्थाओं के सुधार में सबसे ज़्यादा, सबसे अहम रोल होता है यूजर्स का, जो कि हमारे श्रोता हैं, हमारे अवाम हैं, हमारी जनता है, वही जिम्मेदार हैं इस सुधार के लिए। प्रेरणा वाली बात ये है कि प्रेरणा तो आपको स्वयं स्वतः आती है प्रेरणा। जब मैंने एसपी ट्रैफिक के रूप में ज्वाइन किया, उस समय व्यवस्था संतोषजनक नहीं कही जा सकती है। उस व्यवस्था में क्या कमियां थीं, पहले मैंने उन लूप होल्स का अध्ययन किया, उसके बाद लूप होल्स को जनता के माध्यम से पिलक करने का प्रयास किया। जनता के लिए हमने हर तरीके से अवेयरनेस करने का प्रयास किया, जनता को जागरूक किया, विद्यालयों में जाकर, विभिन्न सामाजिक संगठनों के माध्यम से सड़क पर खड़े होकर सड़क पर चलने वालों को जागरूक किया। उस जागरूकता के कारण ही ये यातायात व्यवस्था में सुधार की प्रयास एक हमने किया। वो प्रयास आगे भी लगातार जारी है ताकि हम गोरखपुर के लिए पूर्वांचल का सबसे महत्वपूर्ण, सुगम और सुरक्षित यातायात व्यवस्था दे सकें।
खास करके गोरखपुर की अगर हम बात करें तो आसपास के जो भी हमारे जनपद हैं, इसमें एक बड़ा ज़िला है, मेडिकल फैसिलिटीज़ भी यहाँ बड़ी अच्छी हैं। तो कई बार चौराहों पर सुनाई पड़ता है कि कोई एम्बुलेंस जा रही है जिसके लिए ग्रीन कॉरिडोर बनाया जाना है। तो ये से तमाम हमारे श्रोता हैं, भगवान न करे, लेकिन अगर किसी को ऐसी ज़रूरत पड़ती है तो इसकी व्यवस्था आप लोग कैसे करते हैं? कैसे आपको पता चलता है कि एम्बुलेंस को मूव करना है और हमें ग्रीन कॉरिडोर देना है?
जो लोग दुर्घटना में घायल होते हैं या गंभीर रूप से बीमार होते हैं, जिनको इमीडिएट मेडिकल असिस्टेंस की आवश्यकता होती है, ऐसे लोगों के लिए समय रहते इलाज मिलने से उनकी जान बच सकती है। इसी को ध्यान में रखते हुए हमने सीएमओ गोरखपुर से संपर्क किया और उन्होंने हमारा 108 एंबुलेंस और 102 एंबुलेंस की जो सुविधा है उसके नोडल ऑफिसर से संपर्क कराया। तो 108 के nodal control and command centre के द्वारा हमारे आईटीएमएस जो नगर निगम में स्थापित है उसको सूचना आती है और हमने अपना एक ग्रुप बना रखा है। उस ग्रुप में जो एंबुलेंस का रास्ता है उस रास्ते में ड्यूटीरत सभी ट्रैफिक कर्मियों और सभी थाने के कर्मियों को हम एक साथ सूचना देते हैं कि फला नंबर की एंबुलेंस आ रही है, उनको तात्कालिक इलाज की आवश्यकता है, इसलिए इनको ग्रीन कॉरिडोर दिया जाए। तो लगातार हम अपने लोगों को अनाउंस करते हैं, जो लोग एंबुलेंस के रास्ते वाले, रास्ते में पड़ने वाले चौराहों पर रहते हैं। इसके माध्यम से हम कोशिश करते हैं कि कम से कम समय में, जिसको मेडिकल भाषा में गोल्डन आवर भी कहा जाता है, ये दूरी जो कि जिला अस्पताल इमरजेंसी से बीआरडी तक जाने में पहले करीब 30 से 45 मिनट लगते थे, इस समय को घटाकर हमने ग्रीन कॉरिडोर के माध्यम से 12 मिनट से 8 मिनट तक कर दिया है। 8 से 12 मिनट में हमारी एंबुलेंस जिला अस्पताल से बीआरडी आज की डेट में पहुंच जाती है। इसके लिए पुनः नागरिक जिम्मेदार हैं जो कि रास्ता देते हैं, जिसकी वजह से हम लोगों की जान बचाने में अपना भी रोल अदा कर रहे हैं।
अच्छा सर, ये तो हुआ कि ज़िले के अंदर की बात है। अभी कुछ दिन पहले एक दुर्घटना हुई थी बस्ती के आसपास और वहाँ से ग्रीन कॉरिडोर आप लोगों ने उपलब्ध कराया था, तो जहाँ दो या तीन ज़िले या दो या तीन कमिश्नरीज का मामला आता है, वहाँ फिर आप कैसे कोऑर्डिनेट कर रहे हैं?
अगर गैर जनपद से जब एंबुलेंस चलती है तो वो हमारे जिला अस्पताल को सूचना देते हैं, उसके माध्यम से हमें कम्युनिकेशन हो जाता है और हम बॉर्डर के थानों से लेके अपने ग्रीन कॉरिडोर का रूट लंबा कर देते हैं। इस प्रकार से उनके लिए भी सहूलियत से हम रेफरल हॉस्पिटल तक पहुंचा देते हैं।
तो ये तो निसंदेह एक बड़ी अच्छी व्यवस्था है। दूसरे एक अनाउंसमेंट हम लोग कई बार सुनते रहते हैं कि किसी का कोई सामान अगर किसी ऑटो में छूट गया है, किसी रिक्शे में छूट गया है, उसकी सूचना आप लोग देते रहते हैं, या इसका उल्टा हुआ किसी का सामान छूट गया, उसने नोटिस नहीं किया और ऑटो वाले ने दे दिया, तो ये व्यवस्था कैसे काम कर रही है और कितनी सफलता इस व्यवस्था में आपको मिली?
ये हमारे जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के चालक हैं, हमारे इंटरेक्शन से, हमारे अभियान से वो स्वयं इतने जागरूक हो गए हैं कि अगर उनके वाहन में किसी का एयर बैग या कोई भी सामान उनका छूट जाता है, कुछ लोगों की ज्वेलरी भी छूट गई है, लैपटॉप भी छूट गया है, तो वो सामान स्वतः ला के यातायात कार्यालय पर दे देते हैं। उनके अंदर की ईमानदारी की भावना प्रबल हुई है, जिसकी वजह से वो लोग लाकर दे देते हैं। अथवा उनको ये भी लगता है कि हम कैमरे की नज़र में तो आ ही गए होंगे तो हमको सामान वापस कर देना चाहिए, तो स्वयं ही जो चालक लोग हैं वो हमको ला के वापस दे देते हैं। इसके अलावा जो पीड़ित व्यक्ति होता है वो हमें खबर देता है कि उसका फला नंबर के ऑटो में या फला चौराहे पर कोई ऑटो में इतने समय उसका सामान छूट गया है, तो हम इसको अनाउंस करते हैं अपने पब्लिक एड्रेस सिस्टम के माध्यम से। उस अनाउंसमेंट के माध्यम से ऑटो चालक के कान तक ये आवाज़ पहुंचती है और वो लाकर हमको सामान वापस कर जाते हैं। इसके लिए ऑटो एसोसिएशन और ई रिक्शा एसोसिएशन का मैं शुक्रगुजार हूँ कि हमारे ऑटो चालकों और ई रिक्शा चालकों द्वारा लोगों का सामान लौटाए जाने में यातायात कर्मियों के साथ साथ उनका रोल भी कम नहीं है।
अच्छा, अगर बाय the way किसी का सामान छूट गया है तो किसे सूचित करे?
अगर उनका सामान छूट गया किसी का तो वो ट्रैफिक हेल्पलाइन या आईटीएमएस हेल्पलाइन पर सूचना दे सकते हैं अथवा हमारे सिटी कंट्रोल रूम को सूचना दे सकते हैं।
कहीं पर भी वो सूचना दें।
जी हाँ।
अच्छा सर, जैसे ट्रैफिक मैनेजमेंट है उसमें बड़ी भूमिका होती है ट्रैफिक पुलिस की। अभी हमने कोविड में भी देखा कि दिनों रात लगातार पुलिस बल काम कर रहा था। इनका मोटिवेशन बना रहे, इसके लिए क्या प्रयास हो रहे हैं आप लोगों के स्तर पे? क्योंकि इनका मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि असल में तो भीड़ को यही फेस कर रहे होते हैं।
किसी भी संगठन में मोटिवेशन डिपेंड करता है आप कर्मचारियों से कितना इंटरेक्ट करते हैं। कर्मचारियों के सुख और दुख में साथ रहना, जो अच्छा काम करें उनके लिए रिवार्ड देना और जो गलत काम करते हैं, गलती करते हैं, उनको गलती पर समझाना, उनको सुधार का मौका देना और फिर भी जो लोग नहीं सुधरते हैं तो उनके लिए सिस्टम से बाहर का रास्ता दिखा देना। मोटिवेशन का सबसे अच्छी प्रक्रिया यही है। मैं लगातार अपने सभी कर्मचारियों के लिए जो अच्छा कार्य करते हैं, कल्याणकारी कार्य करते हैं, ड्यूटी पर अपनी ट्रैफिक ड्यूटी को संचालित करते हुए वेलफेयर के अन्य कार्य करते हैं, उन सभी को बुला बुला कर मैं प्रशस्ति पत्र देता हूँ। पब्लिकली उनको हम मीटिंग्स में क्लैप करते हैं, उनको अप्रिसिएट करते हैं और उनके लिए विभिन्न माध्यमों से उच्च अधिकारियों के द्वारा उनके लिए पुरस्कृत किया जाता है।
निसंदेह एक मोटिवेशन रहता है तब वे लोग काम बढ़िया करते हैं। सर, ट्रैफिक पुलिस की बात, जो आज चल रहा है, आज एक व्यवस्था है, बहुत कुछ सुधर चुका है, लेकिन सुधार एक ऐसी प्रक्रिया है जो लगातार चलती रहती है। तो कुछ आपके आगे के प्लान होंगे, खास करके जिस पर मेरा ध्यान ज़्यादा जा रहा है, दो चीज़ें हैं जो हमारे कार में बैठने वाले लोग हैं तो देखते हैं कि ड्राइवर तो सीट बेल्ट पहन रहा है, बगल वाला नहीं पहनता है, और पीछे वाले तो बहुत रेयर केस में आप देखेंगे कि कभी सीट बेल्ट पहन रहे हो, और हेलमेट जो चला रहा है वो तो पहन रहा है, पीछे वाला नहीं पहनता। इन सब चीज़ों को आप कब तक लागू करेंगे? जैसे दिल्ली जैसे महानगरों में तो अगर आप पीछे भी बिना सीट बेल्ट के बैठ जाइए तो आपका चालान हो जाता है, तो यहाँ गोरखपुर में आप कब ला रहे हैं व्यवस्था?
देखिए, हेलमेट और सीट बेल्ट के लिए लोग उसके रूप में लेते हैं कि पुलिस इनको चालान करने के उद्देश्य से चालान करती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसकी मुख्य उपयोगिता है आपकी जीवन रक्षा में। आपको स्वयं जागरूक होना पड़ेगा अपनी जान बचाने के लिए।
जी।
तो जो अभी तक केवल चालक लगा रहा है, पीछे वाले नहीं लगा रहे हैं, चाहे हेलमेट हुआ या सीट बेल्ट हुई, तो मेरा सभी से अनुरोध ये है कि पीछे वाले भी लगाएं, क्योंकि नियम यही है कि पीछे बैठने वाला भी हेलमेट लगाएगा और फोर व्हीलर में पीछे बैठने वाला भी सीट बेल्ट लगाएगा।
लगाए।
चूँकि अभी जागरूकता का समय चल रहा है, निरंतर सुधार का प्रयास जारी है। हमने गोरखपुर शहर में 95 परसेंट लोगों के लिए हेलमेट पहनाने में हम कामयाब हुए हैं। ड्राइवर्स और उनके बगल में बैठने वाले फ्रंट सीट के लोग फोर व्हीलर में सीट बेल्ट लगा रहे हैं और अभी हम जागरूक कर रहे हैं कि पीछे वाले भी हेलमेट लगाएं और पीछे वाले भी सीट बेल्ट लगाएं। कुछ समय के लिए उनके लिए सुधार का मौका दिया जा रहा है ताकि सभी लोग अवेयर हो जाएं और किसी को ऐसा ना लगे कि यातायात पुलिस ज़बरदस्ती चालान कर रही है। तो सबसे पहला काम जागरूकता, लोग जानें ताकि उनके लिए यातायात नियम एक बर्डन के तरीके से या चालान के उद्देश्य से ना प्रतीत हो और निकट भविष्य में पीछे बैठने वालों का भी चालान किया जाए।
क्योंकि ये एक आवश्यकता इसलिए है, जैसे ऑस्टिन ने कहा है कि शास्ति विधि को आरोपित करने का एक तरीका है, तो कुछ लोगों के लिए तो शास्ति की ज़रूरत पड़ेगी ही। अच्छा सर, ये जो भविष्य की योजनाएं हैं वो तो बात हुई, खास करके युवा जो है हमारे, कई बार हम देखते हैं कि बहुत परिपक्व नहीं हैं और बाइक लेके निकल गए। बच्चों में एक ये टेंडेंसी भी होती है कि पापा की बाइक है और चाबी कहीं उनसे छूटी तो उन्होंने निकाला, गाड़ी लेके निकल गए। इन लोगों को कंट्रोल करने के लिए आप क्या करेंगे और गार्जियंस को क्या सलाह देंगे?
हमने श्री गंभीरनाथ प्रेक्षागृह में एक बड़ा कार्यक्रम महा अप्रैल में आयोजित किया था। उसमें सभी सीबीएसई और आईसीएसई विद्यालयों के प्रबंधक और प्रिंसिपल्स को बुलाया गया था। उनके माध्यम से हमने सभी बच्चों के लिए और उनके गार्जियंस के लिए यह संदेश दिया कि बच्चों की सेफ्टी के लिए स्कूल के जो नियम हैं उनका पालन करने के साथ साथ ट्रैफ़िक रूल्स का भी फॉलो बच्चे ज़रूर करें, ताकि क्योंकि बच्चा हमारे राष्ट्र की संपत्ति है, भविष्य है, उनकी सुरक्षित रहना बहुत आवश्यक है।
बहुत आवश्यक।
इसलिए हमने विद्यालयों के माध्यम से जागरूक किया, एक सेंट्रल मीटिंग करके उसके बाद जगह जगह विद्यालय में हमारी टीमें गई। मैं स्वयं बहुत सारे विद्यालयों में गया, मेरे ट्रैफ़िक सब इंस्पेक्टर्स गए और ज़िले के थानाध्यक्षों के लिए भी हमने देहात क्षेत्र के विद्यालयों में भेजा। इसके अलावा हमने एनसीसी कैडेट्स के माध्यम से, एनसीसी के माध्यम से इन सभी कैडेट्स के लिए हमने जागरूक किया, क्योंकि युवाओं में ऊर्जा बहुत ज़्यादा होती है। इसलिए उनको समझाया गया कि अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाएँ, अपनी उस ऊर्जा के लिए गाड़ी के इंजन और एक्सीलरेटर पे ट्राई ना करें।
जी।
जो नियम है, जो स्पीड लिमिट है, जिस हिसाब से भीड़ है, उस हिसाब से गिव वे का फार्मूला अपनाएँ कि जो आगे जा रहा है उसको रास्ता पहले दें, थोड़ा सा संयम रखें, इससे आप भी सुरक्षित रहेंगे और सड़क पर चलने वाले अन्य सहयात्री भी सुरक्षित रहेंगे।
सर, बातचीत के अंत में क्या संदेश आप देना चाहेंगे आम जनता को?
आम जनता के से मेरा यही अनुरोध है कि सब लोग यातायात नियमों का पालन बेहतर भविष्य के लिए करें, चाहे वो स्वयं हो, स्वयं हैं तो फैमिली के स्वयं वो करता धरता है। अगर स्वयं असुरक्षित तरीके से चलेंगे तो चलने से पहले अपने बच्चों का, अपने परिवार का ध्यान करें कि हम जिनके लिए काम कर रहे हैं उनको खतरे में ना डालें स्वयं की लापरवाही से। और गार्जियंस को ये सलाह है कि अपने बच्चों के लिए अगर वो अंडर एज हैं या वो बिना हेलमेट के जाते हैं तो बच्चों को भी समझाएँ। बच्चों के माध्यम से हम यही बात गार्जियन तक पहुंचाते हैं स्कूल में जाकर कि आप अपने पेरेंट्स को समझाएँ कि पापा आप हेलमेट ज़रूर लगाइए, बिना हेलमेट के ना निकलें।
जी जी।
तो मेरा सभी से यही अनुरोध है कि बदलते हुए गोरखपुर की यातायात व्यवस्था के लिए एक मानक के रूप में देश और प्रदेश में स्थापित करने के लिए सभी का सहयोग ज़रूरी है। सभी लोग यातायात नियमों का पालन करें ताकि उनका सफ़र सुहाना हो और सुरक्षित हो।
डॉक्टर एम पी सिंह जी, आप स्टूडियो में आए, बड़ी महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपने साझा की हमारे श्रोताओं के लिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू वेरी मच सभी के लिए नमस्कार।